हे फ्रेंड्स, मैं हूं आशुतोष चांद। मैं आपको सिखाता हूं साइंस एक्सपेरिमेंट और डेली डिवाइसेस को रिपेयर करना, जिसमें मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं। हम आपको इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेरिमेंट से जुड़ी हुई वीडियोस हमारे channel creative science workshop में प्रोवाइड कराते हैं।
नमस्कार फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है REGULATED POWER SUPPLY। पिछले टॉपिक में हमने पढ़ा था अनरेगुलेटेड POWER SUPPLY। सबसे पहले देख लेते हैं इन दोनों में अंतर क्या है। जो हमारा फिल्टर तक की जो सप्लाई होती है वो हमारी अनरेगुलेटेड POWER SUPPLY होती है और इस पर एक रेगुलेटर लगा दिया जाता है। इस रेगुलेटर को अगर इस पर जोड़ दिया जाए तो हमारी बनने वाली जो POWER SUPPLY होगी वो कहलाएगी REGULATED POWER SUPPLY। तो जो इसका प्रोसीजर है हम लोग अनरेगुलेटेड POWER SUPPLY में पढ़ चुके हैं। ट्रांसफार्मर होता है, डायोड के माध्यम से इसको डीसी बनाते हैं, डीसी को फिल्टर करते हैं, फिल्टर करने के बाद में हमें आउटपुट मिलने लगती है। तो ये जो पार्ट होता है फुल वेव रेक्टिफायर होता है, ये जो पार्ट होता है ये हमारा एलसी फिल्टर होता है और यहाँ पर हमारा लोड पार्ट होता है। इसमें एक नया पार्ट और जुड़ जाएगा जो हमारा वोल्टेज रेगुलेटर के लिए होता है। तो अब देखते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स। तो इसमें होता क्या है, इसमें एक रेजिस्टेंस और एक जेनर डायोड का यूज करके एक ट्रांजिस्टर को हम लोग सप्लाई देते हैं और वो ट्रांजिस्टर क्या करता है, उस वोल्टेज को रेगुलेट करता है। जिस वोल्टेज पे उसको रेजिस्टेंस, इस रेजिस्टेंस पे डिपेंड करता है जो वोल्टेज आउटपुट होता है। इसको अगर इंक्रीज़ कर दें, अगर रेजिस्टेंस को जैसे जैसे इंक्रीज़ करेंगे वैसे वैसे हमारा जो वोल्टेज है वो डिक्रीज़ होता जाएगा और जैसे जैसे इस रेजिस्टेंस को डिक्रीज़ करेंगे वैसे वैसे हमारा जो वोल्टेज आउटपुट है वो इंक्रीज होता जाता है। तो फ्रेंड्स चलो इसकी एक आध एक दो देख लेते हैं एग्जाम्पल्स। वोल्टेज रेगुलेटर के लिए या तो हम ट्रांजिस्टर का यूज करेंगे या फिर हम यूज करेंगे हमारे रेगुलेटर आईसीज को। तो यहाँ पर जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये हमारी एक रेगुलेटर आईसी है 1117। तो इसके फंक्शन को समझ लेते हैं। जो हमारा सबसे पहला पार्ट होता है वो हमारा होता है 100 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर। कैपेसिटर का यूज यहाँ पर इसलिए करते हैं कि ये जो हमारा है वो इनपुट पार्ट है। तो 20 वोल्ट हमको यहाँ पर इनपुट चाहिए होता है, 20 वोल्ट टू 4 वोल्ट, क्योंकि हमको जो आउटपुट लेना है वो 3.3 वोल्ट लेना है। तो जो हमारा इनपुट वोल्टेज है वो आउटपुट वोल्टेज से हमेशा ज़्यादा रहेगा, तभी हमको आउटपुट मिल पाएगी। अगर यहाँ पर हम 4 वोल्ट से कम का इनपुट देंगे तो हमारा फंक्शन के बाद हमारा जो आउटपुट वोल्टेज होगा वो हमारा और कम हो जाएगा। इसलिए जो हमारा आउटपुट वोल्टेज होता है उससे जो इनपुट वोल्टेज होता है उसको हमेशा ज़्यादा ही लेते हैं। क्या होता है जब हम किसी बैटरी से इसको कनेक्ट करते हैं तो आप जानते ही हैं कि किसी भी वायर में कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होता ही है। तो रेजिस्टेंस का वर्क होता है कि वोल्टेज को ड्रॉप कराना। जैसे हमने कोई वायर्स को बैटरी से कनेक्ट किया हुआ है और यहाँ पर हमें जो वोल्टेज मिलेगी वो बैटरी की जो करंट है, जो वोल्टेज है, उसके वोल्टेज से कम वोल्टेज हमको यहाँ पर प्राप्त होगा क्योंकि वायर में होता है रेजिस्टेंस। इसलिए यहाँ पर होता है वोल्टेज ड्रॉप। उस वोल्टेज ड्रॉप को ख़त्म करने के लिए यहाँ पर यूज करते हैं एक कैपेसिटर। कैपेसिटर आप ले सकते हैं, जैसे यहाँ पर हमने 20 वोल्ट लिया हुआ है इनपुट के लिए, तो यहाँ पर कम से कम 35 वोल्ट 100 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर यूज करेंगे और हमारा इनपुट कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद ट्रांजिस्टर, इसकी जो पॉइंट्स होते हैं रेगुलेटर आईसी के, पहला जो पार्ट होता है वो ग्राउंड, और जो दूसरा ग्राउंड, जो दूसरा जो पिन होता है वो हमारा होता है आउटपुट, तीसरा जो होता है वो होता है इनपुट। इनपुट पे हमेशा रेड वायर कनेक्ट करते हैं, आउटपुट पे हमेशा रेड वायर होता है, और उस पर फिर से वोल्टेज ड्रॉप को ख़त्म करने के लिए यहाँ पर फिर से एक कैपेसिटर का यूज करेंगे जिसकी कैपेसिटी होगी 10 माइक्रोफैराड। वोल्टेज हमको यहाँ पर 3.3 लेना है, इसलिए लगभग 10 वोल्ट का यहाँ पर हम लोग कैपेसिटर लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर 10 वोल्ट का नहीं लगाएंगे। अगर 10 वोल्ट का लगा देंगे तो हमारा जो आउटपुट वोल्टेज है वो इंक्रीज हो जाएगा। हमको यहाँ पर 3.3 वोल्ट का ही कैपेसिटर लगाना है। आप चाहें तो 4 तक का लगा सकते हैं, 4 या 5 का लगा सकते हैं। देखते हैं अगला। मेन बात तो मैं भूल ही गया, इसकी जो कैपेसिटी होती है 3.3 वोल्ट 800 मिली एम्पियर डीसी आउटपुट होती है। इसी टॉपिक में हम लोग बात करते हैं अठहत्तर जीरो सॉरी अठहत्तर अठारह एक एम्पियर आउटपुट रेगुलेटर आईसी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। सेम कंडीशन इसमें भी अप्लाई होती है। 100 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर लगाएंगे, यहाँ 100 से लेकर के आप 1000 माइक्रोफैराड तक का कैपेसिटर लगा सकते हैं। यहाँ पर आप लगा सकते हैं 220 माइक्रोफैराड तक का कैपेसिटर। तो मेन कहने की जो बात है, आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं 78 और डबल एक्स बनाए हुए मैंने, ये इसलिए बनाए हुए हैं, ये जो हमारी है 78 जो है हमारी रेगुलेटर की सीरीज़ है, और यहाँ जो नीचे का जो वोल्टेज होता है वो आउटपुट वोल्टेज होता है। एक एम्पियर आउटपुट की सप्लाई है हमारी, 35 वोल्ट का इनपुट है, इसलिए यहाँ पर जो कैपेसिटर लगा, ये जहाँ पर जो कैपेसिटर लगाएंगे वो 47 वोल्ट का लगाएंगे, 50 वोल्ट का लगा लिया आप तो ज़्यादा बेहतर है। और हमारा यहाँ पर हमको मिल रही है आउटपुट 18 वोल्ट की, इसलिए यहाँ पच्चीस माइक्रो पच्चीस वोल्ट का कैपेसिटर लगाएं और हमारा तैयार है। तो ये वाला भी मेरा कंप्लीट हो गया पार्ट। इसका भी टॉपिक सेम ही है। हमारा जो पहला जो पार्ट है वो हमारा, ये मैंने कोने में दर्शाया हुआ है, इनपुट है, ग्राउंड है, आउटपुट है। इस तरह से आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। सेम इसका भी है अठहत्तर जीरो सॉरी अठहत्तर जीरो नौ, यानी कि इसका जो वोल्टेज आउटपुट होगा वो जीरो पॉइंट जीरो नाइन होगा, यानी नौ वोल्ट। यहाँ पर भी पैंतीस वोल्ट की सप्लाई है, इसलिए यहाँ पचास वोल्ट का कैपेसिटर लगाएं, और हमारा आउटपुट नौ वोल्ट है, इसलिए यहाँ पर सोलह वोल्ट का कैपेसिटर लगाएं।
स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा नाइन वोल्ट आउटपुट हमको मिल रही है। और ये हमारे पिन आउट्स हैं, इनपुट, ग्राउंड, आउटपुट्स। ये है हमारी अठहत्तर बारह। अठहत्तर बारह में हमारा जो इनपुट है पैंतीस वोल्ट है, पचास माइक, पचास वोल्ट का कैपेसिटर लगाएंगे यहाँ पर, और हमारा आउटपुट बारह वोल्ट है। यहाँ हम लगाएंगे कितने का, पच्चीस वोल्ट का। पिन आउट्स, पिन आउट्स आप स्क्रीन पे देख रहे हैं जी, इनपुट, ग्राउंड, आउटपुट्स। इंडिकेटर के लिए हमें यहाँ पर एक किलो वोल्ट का ही, एक किलो ओम का रेजिस्टेंस लगाना है। नेक्स्ट हमारा है अठहत्तर जीरो पाँच, यानी कि जो इसकी सप्लाई आउटपुट है वो पाँच वोल्ट आउटपुट है, पैंतीस वोल्ट हमारा इनपुट है। तो यहाँ पर हमेशा पचास वोल्ट का कैपेसिटर यूज करेंगे, पचास वोल्ट का इनपुट कैपेसिटर। आउटपुट कैपेसिटर हमारा लगेगा छः, सिक्स पॉइंट सिक्स वोल्ट का या सिक्स पॉइंट थ्री वोल्ट का लगा दीजिए आप। और हमारा जो ये रेजिस्टेंस लगेगा चार सौ सत्तर ओम का लगेगा। और हमारा ये पिन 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 आउट्स है और हमारा ये आउटपुट वोल्टेज है अठहत्तर हमारी सीरीज है, आउटपुट जीरो पाँच वोल्ट। एक एम्पियर इसकी भी कैपेसिटी है, इसकी जो कैपेसिटी है वो एक एम्पियर की है। अगला है हमारा अठहत्तर जीरो छः, इसकी छः वोल्ट आउटपुट कैपेसिटी है, एक एम्पियर आउटपुट है। यहाँ पर भी पैंतीस वोल्ट का इनपुट है, पैंतीस वोल्ट का इनपुट होगा तो हम यहाँ पर पचास वोल्ट का कैपेसिटर यूज करेंगे। ये हमारा आउटपुट सिक्स वोल्ट है, इसलिए यहाँ पर टेन वोल्ट का कैपेसिटर यूज करेंगे और यहाँ पर चार सौ सत्तर वोल्ट की चार सौ सत्तर ओम्स का रेजिस्टेंस लगाएंगे। और हमारे ये पिन आउट्स हैं। ये हमारी वेरिएबल रेगुलेटर है। इस पर क्या होता है, ये हमारा इनपुट वोल्टेज है और ये हमारा आउटपुट वोल्टेज है। इस पर क्या होता है, हम इस पर टेन किलो ओम का ये हमारा रेजिस्टेंस है या कहें पोटेंशियोमीटर है। पोटेंशियोमीटर से इसमें जैसे जैसे वोल्टेज इंक्रीज करते जाएंगे, सॉरी जैसे जैसे इसका रेजिस्टेंस इंक्रीज करते जाएंगे वैसे वैसे हमारा इसका जो वोल्टेज है, आउटपुट वोल्टेज, वो इंक्रीज होता जाएगा। ये आईसी है हमारी एल एम तीन सौ सत्रह, इसका भी यूज हम लोग यूज करते हैं रेगुलेशन के लिए ही। ज़्यादातर इनका यूज बेंच सप्लाई में किया जाता है। आप स्क्रीन पे देख रहे हैं हमारा नेक्स्ट, इसमें क्या होता है, ये हमारा adjustable output voltage regulator IC है। ये जो बाहर की पिन्स हैं वो एडजस्टेबल पिन्स हैं और जो ये हमारी अंदर की पिन्स हैं वो हमारी पॉजिटिव पिन्स हैं। तो सबसे पहले हम इनके इनपुट और आउटपुट्स को समझेंगे। जो हमारे इसके पिन आउट्स होते हैं, पहला पिन जो है वो वोल्टेज इन के लिए है, दूसरा जो है, दूसरा पिन जो है ये हमारा आउटपुट है, आउटपुट रेड वायर्स, और तीसरा जो पॉइंट है वो ग्राउंड है, वो कॉमन रहेगा। चौथा जो पॉइंट है वो हमारा है फीडबैक। फीडबैक हमको देना होता है हमारे एक रेजिस्टेंस में से, और पांचवा जो पिन है उसको ग्राउंड से जब तक कनेक्ट नहीं करेंगे तब तक वो ऑन नहीं होगी। इसकी जो कैपेसिटी है, कैपेसिटी इसकी है चार वोल्ट से लेकर के साठ वोल्ट तक का इनपुट दे सकते हैं। और इसकी आउटपुट जो वोल्टेज है वो एक वोल्ट से लेकर के जितना वोल्ट आप इनपुट पे दे रहे हैं उतना वोल्ट और थ्री तीन एम्पियर का जो आउटपुट है वो हमको यहाँ पर मिलेगा। इसके जो कैलकुलेटेड जो हमारे जो इस पे जुड़ने वाले रखने वाले जो हमारे सपोर्टिंग एलिमेंट्स हैं वो हमारा एक कैपेसिटर है चार सौ सत्तर माइक्रोफैरेड का। अगर यहाँ पर साठ वोल्ट ले रहे हैं तो यहाँ तिरसठ वोल्ट या अड़सठ वोल्ट का कैपेसिटर यूज करें। और ये हमारा है अट्ठावन पच्चीस हमारा एक डायोड है और ये हमारे अड़सठ माइक्रो हेनरी की चोक है। और ये हमारा आउटपुट पे निर्भर करता है, जितने वोल्ट का आपको आउटपुट चाहिए उसी के हिसाब से लगाना है हमको ये ये कैपेसिटर। और ये हमारा वेरिएबल पोटेंशियोमीटर है और रेजिस्टेंस और ये हमारी आईसी है। आप ये देख रहे होंगे, डायग्राम मैंने दिखा दिया है, इसी के हिसाब से इसको जोड़ते हैं। तो फ्रेंड्स आज का टॉपिक जो था ख़त्म होता है, मिलते हैं अगले टॉपिक के लिए अगले वीडियो में। जय हिंद।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।